नमस्कार, Acharya Salil Channel में आप लोग का स्वागत है। मेरे एक फॉलोअर हैं यूएसए में और उन्होंने मुझे कल रात को फ़ोन करके रिक्वेस्ट किया कि आचार्य जी कुछ Nupur Sharma के बारे में बताइए। और ये जो मेरे फॉलोअर हैं यूएसए में रहती हैं और दिल्ली की पढ़ी हुई हैं, तो उनको भी लगता है कि दिल्ली में या BJP में क्या हो रहा है उसको जानना चाहती हैं। हालांकि डेटा मेरे पास आ गया था बहुत पहले भी, लेकिन ये एक बड़ा कंट्रोवर्शियल इशू था, इसलिए मैं इस पर कोई वीडियो दे नहीं रहा था। लेकिन अब जबकि लोगों ने मुझसे पूछना शुरू कर दिया है तो, और वो ये जानना चाहते हैं कि Nupur Sharma का क्या फ्यूचर होगा, क्योंकि BJP ने उनको छः साल के लिए पार्टी से बाहर किया हुआ है और अब Nupur Sharma के ऊपर काफ़ी केसेस वगैरह भी हैं। जाहिर है कि जहाँ पे BJP की सरकार नहीं होगी वहाँ पे Nupur Sharma के खिलाफ केसेस होंगे। तो अब Nupur Sharma जो हैं वो बेसिकली चक्रव्यूह में फंस गई। तो नुपुर की कुंडली डिस्कस करते हैं। धनु लग्न का जन्म है और लग्न स्थान खाली, दूसरे घर में नीच का गुरु है, तीसरा घर खाली, चौथे घर में वक्री शुक्र और बुध है, पांचवें घर में सूर्य और राहु, यहाँ पे खतरा है। छठे घर में मंगल और चंद्रमा, सातवां घर खाली, आठवां खाली, नौवां खाली, दसवां खाली, ग्यारहवें घर में केतु। देखिए एक चीज़ आप ध्यान रखिए, जब भी सूर्य और राहु किसी की कुंडली में हो तो आप ये मान के चलिए कि सूर्य का मतलब होता है सत्ता, और सत्ता में जब आदमी उसके करीब बढ़ने की कोशिश करता है तो राहु आके उसको डस लेता है। और राहु, मैंने अक्सर बोला है कि जब भी मैं इस्लामिक कंट्रीज या एक मुस्लिम कम्युनिटीज़ को देखता हूँ तो मैं अक्सर शनि को देखता हूँ, और जब दोनों का मिक्सअप देखता हूँ तो राहु को देखता हूँ, क्योंकि राहु को बारे में बोला गया है कि राहु का नेचर कैसा है, वो शनि जैसा है। तो शनि के गुण हैं इसमें। लेकिन ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि यदि नुपुर ने किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से कांटेक्ट किया होता तो वो उनको वार्न करता और बताता है कि इस समय आपकी कुंडली में वाणी का दोष है, और जब वाणी का दोष होता है उस समय आदमी को बोलने से बचना चाहिए। जितना आप बच सकें उतना बचिए। मेरे एक लंबे एस्ट्रोलॉजिकल जीवन में मैंने बहुत से नेताओं को एडवाइस दिया है, खासतौर से जो पार्टी के प्रवक्ता होते थे, तो मैं उनको बोलता था कि इस समय आप लोग बहुत संभल के बोलिएगा, नहीं तो controversy हो जाएगी। नुपुर के साथ यही हुआ। नुपुर की यदि हम कुंडली को देखें तो नुपुर इस समय बहुत डिप्रेशन में चल रही हैं और कहीं ना कहीं कैरियर को लेके एक उनके मन में दबाव है, कुछ पारिवारिक घटनाओं का एक ऐसा क्रम है जिसको लेके ये चीज़ें एकदम से उनके मुंह से फूट पड़ी। और यदि मैं नुपुर की कुंडली को ध्यान से देखूं तो इस समय वर्तमान में गुरु की महादशा में शुक्र का अंतर चल रहा है और गुरु नीच का है। धनु लग्न की कुंडली है, जो डेटा मुझे प्रोवाइड किया गया है और मैं समझता हूँ कि ये डेटा जो है लगभग लगभग सही है और काफ़ी इनकी घटनाओं को इस कुंडली में वेरीफाई किया तो वो चीज़ें निकल के आ रही हैं। हुआ क्या है, क्या समस्या है इस कुंडली में? इस कुंडली में समस्या ये है कि शुक्र वक्री है और जब हम लग्न को देखते हैं, चंद्रमा को देखते हैं और गुरु को देखते हैं तो यहाँ पे ये ग्रह जो है ये शुक्र के प्रभाव में है और कुंडली में शुक्र वक्री हो गया। तो शुक्र वक्री होने से क्या हो गया कि कुंडली में ग्यारहवां और छठा घर शुक्र के इन्फ्लुएंस में आया, जो कि वहाँ की लॉर्डशिप है, शुक्र उस घर का मालिक है और शुक्र ने इस घर को डिस्टर्ब कर दिया। तो जीवन देखिए कि इनको जहाँ पे होना चाहिए था जीवन में, आज इनकी उम्र सैंतीस वर्ष हो रही है लगभग, तो वहाँ पे ये उस मुकाम पे नहीं पहुँच पाई। बीए किया, लॉ किया, लंदन से पढ़ाई करी, BJP ज्वाइन किया, स्टूडेंट यूनियन में वो रही। तो दरअसल क्या था कि इनको कभी किसी ने सही एडवाइस नहीं दिया। यदि ये कुंडली मेरे पास पहले आती तो मैं बोलता आप राजनीति से दूर रहिए, क्योंकि राजनीति आपको फलेगी फूलेगी नहीं। बहुत बहुत क्लियर है इस कुंडली में कि पॉलिटिकली देखा जाए तो ये कुंडली इनके लिए उतनी सपोर्टिंग कुंडली नहीं रही है। और यही हुआ कि जवान फिसली और जवान फिसलने के बाद उन्होंने उस सक्सेस के बारे में कमेंट्स किया जिनके बारे में उनको कमेंट्स नहीं करना चाहिए था। आप औरंगज़ेब को कमेंट्स कीजिए, आप बाबर को करिए, कहीं किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरा ये मानना रहा है कि इस दुनिया में जो अच्छे संत रहे हैं उनमें से गुरु नानक साहब हो गए, कबीर दास हो गए, रैदास हो गए और मोहम्मद पैगंबर हो गए, ईसा मसीह हो गए। यदि इनके बारे में आप पढ़िए तो आपको काफ़ी कुछ नई चीज़ें पता लगेगी। और मैं बहुत जल्दी मोहम्मद पैगंबर साहब के ऊपर एक नया वीडियो ला रहा हूँ और ये वीडियो करीबन 25 से 30 साल के रिसर्च के बाद ला रहा हूँ। नुपुर जी ने गलती कर दी और मोहम्मद पैगंबर को उल्टा सीधा बोल के ये बहुत गलत किया मेरे हिसाब से, उनको नहीं बोलना चाहिए। लेकिन जवान जो थी वो स्लिप हो गई। क्या होगा तो गुरु की महादशा में शुक्र का अंतर है और शुक्र वक्री है। इसका मतलब ये हो गया कि अभी कुछ समय तक तो आप कानूनी लड़ाई लड़िए, क्योंकि अब आपको अपना आप वकील हैं और अपनी योग्यता को सिद्ध कीजिए। और मेरे ख्याल से ये बेहतर होगा कि इस मामले को यहाँ पे गलती मान के और इसको यहीं पे रफा दफा किया जाए। यदि आपको आगे पॉलिटिक्स में बढ़ना है, क्या होगा आपकी कुंडली में? 2024 का साल जो होगा वो आपके जीवन में एक परिवर्तन लाएगा। अब आप देखिए, मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि BJP की कुंडली में भी साफ दिख रहा है, और मैंने पहले भी बताया था कि BJP की कुंडली में कुछ ऐसे कॉम्बिनेशंस हैं 2022, 23, 24 में जहाँ पे किसी महिला के द्वारा पार्टी की स्थिति खराब होगी, और वो ख़राब हो गई क्योंकि आज मुस्लिम देशों ने जिस ढंग से रिएक्ट किया है उससे लेके हमारे भाई लोग काफ़ी बेरोज़गार हो गए हैं। हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं जो इस्लामिक कंट्री में बिकते हैं वो इस समय रुके हुए हैं। मेरे ख्याल से अब इसमें भारत की डिप्लोमेसी का बड़ा मेजर रोल होगा कि कैसे इसको सॉल्व किया जाए। लेकिन जहाँ तक सवाल ये है कि नूपुर का क्या होगा, तो मैं कहूँगा कि नूपुर के लिए अगले दो साल कष्टदायक रहेंगे। दो साल के बाद वापस नूपुर खड़ी होंगी और मैं समझता हूँ कि वो दौर जब आएगा तो शनि जो होंगे वो मीन में जब पहुँचेंगे तो नूपुर वापस एक बार खड़ी होंगी। मेरी ये उनको एडवाइस है, अपना स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपनी सुरक्षा का ध्यान रखें और बेहतर ये होगा कि वो आगे बढ़ के और अपनी गलतियों को माने। हालांकि उन्होंने मान लिया है और कुंडली में भी ये चीज़ दिख रहा है कि उनको एक माफ़ी मिलेगी, लेकिन थोड़ा वक्त के साथ मिलेगी। और जाहिर है गलतियां सबसे होती हैं। मैं भी ये सोच के चल रहा हूँ कि वो अपनी गलतियों को मान के आगे बढ़ेंगे। अब देखिए, मैं एक बार भारत की कुंडली में भी जाके देखता हूँ तो मैंने बोला था कि 2022-23 सिविल वॉर के ईयर है, हमको बहुत संभल के चलना है। मेरे पुराने वीडियो देखिए आप, सिविल वॉर को लेके मैंने बोला हुआ है, आज फिर बोल रहा हूँ 2022, 2023 ये बहुत ख़राब साल है। 24 में उसमें आ गया, 24 का लोकसभा चुनाव है, अभी राज्यों के चुनाव आने वाले हैं, तो ये सब चीज़ें इस देश को कहाँ ले जाएंगी। एज ए एस्ट्रोलॉजर मैं लोगों को एडवाइस देता हूँ, कहता हूँ, निवेदन करता हूँ कि भाई संभल के चलो, वाद विवाद से बचो। वाद विवाद से बचना ही ज़रूरी है, नहीं तो सिविल वॉर हमको बहुत कुछ नुकसान कर जाएगा। मैं भारत की कुंडली और BJP की कुंडली दोनों को एग्जामिन कर चुका हूँ और ये चीज़ें दोनों वहाँ पे नज़र आ रही हैं। ये नुपुर की कुंडली का विश्लेषण है और मैं समझता हूँ कि नुपुर के लिए आगे आने वाले दो साल बहुत कष्टदायक हैं। नमस्कार।